Hello friends, आज हम Modern History के एक बहुत ही important topic, First Anglo Maratha War को detail में discuss करेंगे हमने पिछली वीडियो में दिखा था कि January 1761 में 3rd Battle of Panipat हुआ था जिसमें Maratha की हार हुई थी और पेश्वा बालाजी बाजी राओ के लिए ये किसी सदमे से कम नहीं था उनके बेटे विश्वास राओ, भाई शमशेर और सदासिव राओ के अलावा कई सारे Maratha Chiefs भी इस बैटल में मारे गए थे इस बैटल के अराउंड 6 महिने के बाद खुद पेश्वा बालाजी बाजी राओ भी चल बसे थे पेश्वा की कुर्सी खाली हो गई थी और रगुनात राओ को लग रहा था कि अब पेश्वा उसको बनाये जाएगा बट अगले पेश्वा बने बालाजी बाजी राओ के पुत्र माधवराओ माधवराओ मत्र 16 साल की उम्र में पेश्वा बन गए थे मगर कम उम्र के बावजूद माधवराव एक जबरदस्ट एड्मिस्टेटर्स सबित हुए थर्ड बैटलोग पानिपत की हार में हुए लॉसिस को माधवराव ने जल्दी ही रिकवर कर दिया और माधवराव की खोई हुई पावर और प्रेस्टीज विदिन अ पीरियर ओफ 10 यर्स वापस लॉट चुकी थी माधवराव फर्स के नित्रुप्त में बड़िया कोडिनेशन के साथ काम कर रहे थे पेश्वा खुद तो श्ट्रॉंक थे ही होलकर और सिंधिया जो मराठा चीर्फ थे वो भी काफी पावर्फुल थे बट यह रगुनात राओ लगातार कुछ ना कुछ प्लानिंग और प्लोटिंग में लगा रहता था ताकि कैसे भी करकर यह पेश्वा बन जाए माधव राओ को जब इसके बारे में पता चला कि चाचा जी जो है वो मान नहीं रहा है तो माधव राओ ने इसे कंट्रोल करने के लिए शैनिवार वाड़े में हाउस अरेश्ट करवा दिया बट 1772 में माधव राओ की क्यूबर क्लोसेस से मृत्य हो गई और इनकी मृत्यू मराठा एंपार के लिए घातक साबित हुई और इनके बाद इनके भाई नारायन राओ को पेश्वा बनाया गया इनके पेश्वा बनने के बाद रगुनात राओ को हाउस अरेश्ट से रिलीस कर दिया गया बट पेश्वा नारायन राव कोई खास strong पेश्वा नहीं थे और जब पेश्वा ही strong नहीं है तो उसके अंडर में काम करने वाली जो मराथा confidence है वो भी obviously इनके control में नहीं रहेगी तो उनका control दो है वो मराथा confidence से थोड़ा lose हो गया और दूसरी तरफ रगनात राव जो अब हा अब ये बात छुपने वाली तो थी नहीं सब को पता था कि उसने अपने भतीजे नारायन राव की हत्या करवाई है ताकि वो खुद पेश्वा बन सके लोग जो है उसे पेश्वा की रूप में पसंद नहीं कर रहे थे in fact कुछ ministers भी उसके खिलाफ थे और जब नारायन रा की कि इस बच्चे को पेश्वा बनवाए जाए इस बच्चे का नाम रखा गया सवाई मधवराव यानि यानि ये मधवराव से भी सवागुना तेज बच्चा था ऐसे नाम रख दिया हूं लोगोंने और कहा गया कि नारायन राव के बाद legally सवाई मधवराव को ही लोगों ने भी नाना फर्णवीज के नेतरित्व में एक काउंसिल बना ली जिसे बारभाई काउंसिल कहा जाता था इसमें नाना को मिलाकर टोटल बारा लोग थे और इसे तुकोजी होलकर महाद जी शिंदे वगेरा ये सब भी इसमें शामिल थे और इनका उद्देशे था स सवाई मादवराव को पेश्वा बनवाना और वो टाइम भी बहुत जल्दी आ गया जब बारभाई काउंसिल इस मोहीम में कामियाब हो गये और इन्होंने सवाई मादवराव को पेश्वा घोशित कर दिया सवाई मादवराव को मादवराव 2 की नाम से भी जाना जाता है म नाधव राव टू मात्र 40 दिन के थे जब वो पेश्वा बने और उधन उनके चाचा जी वो 40 साल के हो चुके थे और उनको कोई पेश्वा नहीं बनवा रहा था अब यह जो 40 महीने का बच्चा है यह तो एड्मिनिस्ट्रेशन समाल नहीं सकता तो इनके भीहाव पर नाना फट्नमीस और बारभाई काउंसिल इस पूरे के पूरे एड्मिनिस्ट्रेशन को रन कर रहे थे अब यह जो बंदा है रागोबा यह मानने वालों में से था नहीं यह तब नहीं रुका जब माधव राव था उसको इसको हाउस एरेस्स कराना पड़ा और उसके बाद नारान राव के तो इसने हरत्या करवा दी तो यह 40 दिन के इस बच्चे को छोड़ेगा तो इसने सोच बिरटिस इस इंडिय कंपनी उसकी पेशवा बनने में मदद करें But British इसंडिय कंपनी फ्री में तो मदद करें कि आपके भी थोड़े बहुत डिमांड होंगी अब रागोबा को किसी भी हाल में पेशवा बनना था तो उसने जो मांगा वो दे दिया रागोबा ने सालसेट और बेसाइन बिटिशस को देना टै कर लिया यह जो सालसेट है यह बिसकलि वो एरिया है जहाँ पर मुंबाई थाने यह सब एरियाज है इसके अलावा सूरत और बरुच के जो डिस्टिक्स हैं उनसे मिलने वाले रिवेन्यू को भी वो ब्रिटिस इस्ट इंडिया कंपनी के साथ शेयर करने के लिए तैयार हो गया था अब ये तो वो चीजे हुए जो ये ब्रिटिशर्स को ओफर कर रहा था अब ब्रिटिशर्स इसको क्या दे रहे थे तो ब्रिटिशर्स ने का कि तुम एक काम करो हमारे धाई जार सोल्जर्स ले जाओ तो रगुनात राव को ये ही चाहिए था कि कोई उसको सपोर्ट करे और जाकर ये बेश्वासे लड़े तो ये थी Treaty of Surat यहाँ पर इसने कुछ चीजें Britishers को दी और Britishers ने इसके बदले इसको military support दी दिया था तो ये जो Treaty of Surat थी ये सूरत में हुई थी 1775 में हुई थी और British East India Company की Bombay Council और रागोबा के भीच हुई थी तो इस treaty की एक कॉपी जो है वो British East India Company की Bengal Council में भी भिजवाई गई क्योंकि Regulating Act of 1773 के बाद से Bengal की जो Council थी उसके पास Supervisory Power आ चुकी थी Bombay Presidency और Madras Presidency की तो ये लोग जो भी करते थे वहाँ से stemp या ठपा लगता था तो सूरट treaty के बाद रगुनात राओ और British East India Company के करनल कीटिंग्स अपनी forces के साथ मराठाओ की तरफ बढ़ने लग गए अब ये लोग जो हैं मराठाओ की तरफ बढ़ रहे थे अपनी forces लेकर तो obviously मराठा भी अपनी defense में किसी ने किसी को भीजेंगे तो मराठाओ की तरफ से defend कर रहे थे हरीपंद फटके तो ये दोनो forces आमने सामने आ गई और मार्च 1775 में शुरू हो गया फर्स्ट एंगलो मराठा भाज अब ये जो हरीपंद फटके थे इन्होंने जो है गुरिल्ला वार के जरिए बिटिश फोर्सेज की हालत खराब कर दी और ये वह और अभी चली ही रहा था कि उधर बिटिश इस इंडिया कंपनी की जो बेंगॉल कॉंसिल थी जहां पे वो लेटर भेजा गया था कि ये ट्रीटी हमने साइन कर दी है वारन हैस्टिंग्स ने इस ट्रीटी को पूरी तर से नकार दिया और वारन हैस्टिंग्स ने तुरंद जो है बॉम्बे कांसिल को ये वार स्टॉप करने के निर्देश भेज दिये अब ये तो हो नहीं सकता कि बिटिश फोर्सेज इस पीछे हाट जाए मराठा भी तो वहाँ पे लड़ रहे हैं तो वारन हस्टिंग्स ने मराठाओ को भी एक मैसेज भेजा कि भाई सब आप जो है वो आप रुख जाईए हम यहाँ पर वार रुखवाने की कोशिश कर रहे हैं ब्रिटिश फोर्सेज आलड़ी पीछे हाट रहे हैं तो आप एक काम करो हम लोग आपके साथ एक फ्रेंडली ट्रीटी साइन करेंगे और इस काम के लिए वारन हिस्टिंग्स ने करनल अप्टन को मराठाओ के पास भेजा और इस तरह साल 1776 में ब्रिटिश और मराठाओ के बीच ट्रीटी ओपुरंदर साइन हुई जहां पर ब्रिटिस इस इंडिया कंपनी की तरफ से ये माना गया कि वो सवाई माधवराओ को पेशवा रिकॉगनाईज करते हैं ये इस ट्रीटी का इधिंग सबसे इंपोर्टन फेक्ट है क्योंकि इस से पहले वो रगुनात राओ का सपोर्ट कर रहे थे तो इसका मतलब सीधे से ये भी है कि वो लोग सवाई माधवराओ को पेशवा नहीं मानते होंगे क्योंकि वो रगुनात राओ को पेशवा बनवाने के लिए ये फाइट कर रहे थे तो ये सबसे इंपोर्टन पार्ट था इस ट्रीटी का और उन्होंने इसके साथ-साथ ये भी पहा कि जो माधवराओ की टेरिटी हमने एक्क्वाइर कर लिया है उसको भी हम र bucks रतन कर देंगे इसके साथ-साथ बिटिस इस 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 इंडिया गमरी ने ये भी बात मान ली कि वो मराठाओ के किसी भी दुश्मन के साथ हाथ नहीं मिलाएंगे इंक्लूडिंग रागोभा अब ये जो ट्रीटी और पुरंदर है ये रागोभा के लिए तो बहुत ही बैट साबित हुई क्योंकि मराठाओ के साथ उसकी पहले दुश्मन चल रही है और बिटिश साब बोल रहे हैं अब हम तुमारा साथ नहीं देंगे तो अब रागोभा का क्या होगा तो इस बारे में भी इस ट्रीटी में बात हुई तो मराठाओ ने का कि आप उसकी चिंता मत करो हम इसे देख लेंगे हमारे ये आदमी बाई है तो मराठाओ ही तो हम एक काम करेंगे हम इसको एक ओफर देते हैं कि अगर ये अपनी आर्मी को डिस्बैंड करता है तो हम इसको 25,000 रुपे महीना की पैंशन दे देंगे 25,000 रुपे महीना इसके लिए बहुत है इसके खर्चे वर्चे चलते रहेंगे और अपना रेटायर हो जाया आराम से जी है तो ट्रीटियो पुरंदर अभी खतम नहीं हुए इसमें और भी पॉइंट्स है तो ट्रीटियो पुरंदर में एक बहुत ही important discussion और भी हुआ और वो ये था कि British East India Company ने का कि पुरंदर के बावजूद British East India Company जो है वो रागोबा को अपने साथ ही रखे होए थे जबकि उन्होंने वादा किया था कि वो रागोबा या फिर मराठाओ के किसी भी दुश्मन को अपने साथ नहीं रखेंगे राइट और ये जो रागोबा है ये लगातार British East India Company को उकसाते रहता था कि मराठाओ पे अटेक करो अटेक करो अब ट्रीटी उफ पुरंदर के बाद मराठाओ के दिमाग में एक बात बिल्कुल साफ थी कि ये सारा का सारा मेटर इनका इंटरनल मेटर था रागोबा को पेश्वा बनना था रागोबा भी हमारा आदमी या मराठा है वो भी तो British का इसमें कोई मतलब भी नहीं है वो कहां से आगए बीच में है और Root Coast ये निकल के आया कि British East India Company को शायद ये लगने लगा है कि वो मराठाओ के साथ टक्कर ले सकते हैं तो मराठाओ के अब कोशिश ये थी कि वो अपनी पोजीशन को इंप्रूव करें और इतना ज्यादा इंप्रूव करें कि अगली बार अगर British East India Company उनके सामने आये तो खड़ी नहों पाए इसके लिए उन्होंने 1777 में फ्रांस के साथ एक Friendly Treaty साइन कर ली European Lines पे ट्रेन किया जाएगा और इसके बल्दे मराठाओ ने French East India Company को West Coast पर एक पोर्ट दे दिया अब ये बात भी कोई छुपने वाली तो थी नहीं British East India Company ने इस पर strongly react किया और मराठाओ की तरफ से की गई इस Friendly Treaty को ना सिर्फ उन लोगों ने condemn किया बल्कि मराठाओ पे अटेक की कर दिया अब इस अटेक को defend करने के लिए मराठाओ की तरफ से महाजी शिंदे जो है वो सामने आ गए महाजी शिंदे ने एक बहुत ही खतरनाक चाल जली उन्होंने British Army को लालस दिया कि वो ताले गाओं के पास में जो घाट्स है वहाँ पे मराठाओ पे अटेक कर दे बट जैसे ही British Army ने अटेक किया महाजी शिंदे की पूरी की पूरी forces उन पर तूट पड़ी और इसी के साथ साथ खापुली में British Army ने जो अपने supply base बनाय हुआ था उसे भी मराठाओ ने उड़ा दिया अब British East India Company को भागने के लाबा कोई भी रास्ता नहीं दिख रा था वो भाग कर जो है वर्ड गाओं के पास पहुंच गये बट मराठाओ ने उन्हें वर्ड गाओं में पूरी तरह से घे लिया और यहाँ पर 1779 में British Forces को सरेंडर करना पड़ गया और यहाँ पर British East India Company को वर्ड गाओं के ट्रीटी साइन करनी पड़ी जिसके हिसाब से British East India Company ने मराठाओ की जितनी भी territories occupy की है 1775 से सब की सब वापस करनी पड़ी यहाँ पर जो British Forces ने सरेंडर किया था इनके साथ रगुनात राओ भी थे तो रगुनात राओ भी पकड़े गए अब जब रगुनात राओ को पकड़ा तो उन्होंने हाथ जोड लिए उन्होंने बला कि हाँ भीया मैं मानता हूँ कि मैं ही responsible हूँ कि मराठाओ पर जो भी attack हो रहे हैं यह सब मैं ही करवा रहा हूँ तो मराठाओ ने कहा कि ठीक है वह या अब जो भी कर रहा हो तुम सही है आप इन सब को बंद करो कि आप यार रेटायर क्यों नहीं कर जाते हो आप जहां सी चले जाओ वहाँ तुमें हर महीने pension देते रहेंगे अरे चले क्यों नहीं जाते हो तुम तो रागोबा ने कहा यार कि मैं चले तो जाओंगा लेकिन problem यह है कि मैं तो कभी पेश्वा बन नहीं पाया लेकिन कमसिकर में जो मेरा बेटा है उसको पेश्वा के administration में तो रख लो क्या करेगा वो वो थोड़ना retire हो सकता अभी से तो मराठाव ने कहा कि ठीक है तुमारा जो बेटा है बाजी राव 2 उसको हम जब बढ़ा हो जाएगा तो पेश्वा के administration में रख लेंगे उसकी चिंता मत करो तो वर्डगाओं में तो treaty sign हो गई बढ़ वहाँ वर्डगाओं के treaty को मानने से ही मना कर दिया वर्डगाओं के treaty को मानने से ही मना कर दिया वर्रण हिस्टिंग्स ने कहा कि बेटा तुम हम से surrender करवा होगे तो उसने तीन different forces भेजी एक करनल गुडाट के नितरत में दूसरी Captain Popham के और तीसरी General Kamek के नितरत में इनकी forces जहां घुस रही थी बस capture करते हो जा रही थी करनल गुडाट ने February 1779 में एहमदाबाद को capture कर लिया उसके बाद Captain Popham ने August 1780 में गौलेर capture कर लिया उसके तुरंद बाद December 1780 में खबार आई कि करनल गुडाट ने बसाइन को भी capture कर लिया फिर इसके बाद जो खबार आई उसके बाद तो कुछ बसता ही नहीं था General Kamek ने सिपरी के यूद में महाजी शिंदे को हरा दिया Warren Hastings ने का कि ठीक है अब इतना ही काफी है रुको Warren Hastings को बता था कि नाना फटनवीस से अगर अपनी शर्तों पर ट्रीटी को साइन करना है तो महाजी शिंदे को नाना से अलग करना होगा और Warren Hastings ने यही किया उसने महाजी को हरा तो पहली दिया था उसकी territories को भी capture कर लिया था तो महाजी को बलाया और उसके साथ अलग से एक peace agreement साइन किया यह जो peace agreement था यह October 1781 में किया गया था Warren Hastings ने का कि देखो तुमारी जितनी भी territories हैं वो सब तुम्हें वापिस कर दी जाएंगी बस तुम्हें एक काम करना है कि पेश्वा और company के बीच में आप जो है mediator का का काम करो यह बहुत ही जबर्दस चाल थी क्योंकि महाजजी जो है वो अब बिसिकली मराठाओं के साथ नहीं बलकि during the treaty as a neutral इंसान की तरह काम करेगा इनके साथ यह अलग से treaty करने का purpose ही यह था कि इनको नाना फटनवीस से अलग कर दिया जाए और यह basically neutral इंसान की तरह इस treaty में participate करें जो मराठा और पेश्वा के बीच में होने वाली है यह था main purpose और इन परिस्थितियों में मराठा और ब्रिटिस इस इंडिया कंपनी के बीच साइन हुई treaty of salmai जहाँ पर सबसे पहली term तो यही थी कि salcet जो है वह ब्रिटिस इस इस इंडिया कंपनी के position में रहेगा बट मराठा के लिए थोड़ी सी राहत यहाँ पर इस बात से थी कि 1776 से जितनी भी territories ब्रिटिस इस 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 के बाद मराठाओ को वापस मिल रही थी इसके बाद मराठाओ ने का कि वड़गाओं की treaty आपने मानने से मना कर दिया था लेकिन हमारी बात हो गई थी रगुनात राव से और रगुनात राव तयार है कि वो रिटायर हो जाएगा और हम उसे pension देते रहेंगे तो ब्रिटिस इस ने का कि हमें क्या मतलब है जहां भेजना भेजो इसको तो वड़गाओं की treaty का जो ये point था रगुनात राव से लेटेड वो यहां पर भी डाल दिया कि भाई इसको हम pension पर रख देगे अब इसके बाद एक और बहुत important point यहां पर डिसकस हुआ treaty ओफ सल्भाई में यहां पर बिटिस इस इस इंडिया का में ने का कि यार यह नहीं चलेगा कि आप किसी दूसरे European powers के साथ हाथ मिलाते जा रहे हो यहां पर हमारे से treaty करके जाते हो और फिर वहां पर जाके French के साथ हाथ मिलाते हो तो मराठाव ने का कि ठीक है भाई आप जो हो गया सो हो गया आप नहीं करेंगे तो treaty of salbhai sign हो गई और इस treaty का mutual guarantor जो है वो महाजी शिंदे को बना दिया बोला कि अगर दोनों parties में से कोई भी इस चीज़ को follow नहीं कर रही है तो इसकी सारी जिम्मेदारी जो है वो महाजी शिंदे की है उन से बात की जाएगी तो treaty of salbhai sign हो चुकी थी सारे गिलेशे को एक खतम हो चुके थे तो British East India कमने ने कहा कि आप trade rate कर सकते हैं हम आपके चित्र में जो privileges हमें पहले मिल रहे थी वो तो मिलती रहेंगी न होजने के लिए बुक्स दभा की playlist को follow कीजिए link आपको description में मिल जाएगा thank you so much for watching books दभा